नमस्कार दोस्तों, मैं अजय कुमार आपका अपने YouTube channel information adda में स्वागत करता हूं। आज हम राष्ट्रीय kamdenu ayog द्वारा चलाई गई योजना और चलाई गई परीक्षा के बारे में जानेंगे, kamdenu vigyan pariksha, ठीक है, इसके बारे में जानेंगे और देखेंगे कौन-कौन व्यक्ति इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक, और अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अ, इसके लिए सबसे पहले आपको कहाँ आना होगा, सबसे पहले आप आ जाइए यहाँ पे गूगल बार में, ठीक है। गूगल बार में जैसे ही आप आएँ तो यहाँ पर आके आप टाइप कीजिए, ठीक, टाइप करेंगे आप यहाँ के राष्ट्रीय kamdenu ayog, ठीक। देखिए जैसे ही आप इसको टाइप करेंगे आपके सामने एक नया इंटरफेस खुल जाएगा इस तरह से। देखिए ये इस तरह से आपके सामने एक इंटरफेस खुलेगा, राष्ट्रीय kamdenu ayog, ठीक। जैसे ही ये इंटरफेस खुलता है आप इस पहले लिंक पर क्लिक करेंगे और पहले लिंक पर क्लिक करते ही, ठीक है, जैसे ही आप इस पर पहले लिंक पर क्लिक करेंगे, देखिए जैसे ही आप इस पर पहले लिंक पर क्लिक करेंगे तो क्या होगा, आपके सामने एक नया इंटरफेस खुलेगा इस तरह से। देखिए खुल रहा है ये, ठीक। अब ये आपका क्या हो गया, नया इंटरफेस ओपन हो गया। ये राष्ट्रीय kamdenu ayog, ठीक, के हम ऑफिशियल साइट पे आ गए हैं और ये इसका मुख्य पेज है, आप देख सकते हैं, ठीक है। ये किससे संबंधित है, ये हमारा ministry of fisheries animal husbandry and dairying से है, मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय से संबंधित है हमारा कौन सा, राष्ट्रीय kamdenu ayog, ठीक। तो देखिए राष्ट्रीय kamdenu ayog ने क्या किया, एक परीक्षा का आयोजन कर रही है, ठीक है, जो गायों के बारे में होगा, केवल और केवल किसके बारे में, गाय के बारे में। तो चलिए जानते हैं कैसी परीक्षा है, क्या है, ठीक। तो चलिए शुरू करते हैं। इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देखते हैं क्या, क्या है परीक्षा की, क्या information है, आप उसके बारे में देखें तो देखिए राष्ट्रीय kamdenu ayog, ठीक, kamdenu gau vigyan exam, नाम क्या है इसका, kamdenu gau vigyan exam, और किसके द्वारा ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइज्ड बाई राष्ट्रीय kamdenu ayog के द्वारा, ठीक है। किसके द्वारा आयोजित की जा रही है, तो राष्ट्रीय kamdenu ayog के द्वारा आयोजित की जा रही है, आप यहाँ देख सकते हैं। देखिए आगे देखते हैं, कह रहा है Kamdenu Gau Vigyan exam will be online exam, ठीक है, ऑनलाइन एग्जाम होगा, to be conducted throughout the country on the same day, पूरे देश में एक ही दिन होगा। The exam this time is propose to be conducted on पच्चीस टू टू थाउजेंड ट्वेंटी वन, यानी कि पच्चीस फरवरी को आपका ये एग्ज़ाम होगा, ठीक है, और ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा और पूरे देश में एक ही दिन होगा। The exam will be conducted in four categories, ठीक है, चार कैटेगरी में एग्ज़ाम, अ, कंडक्ट किए जाएंगे आपके, कौन-कौन से, फॉर प्राइमरी लेवल, ठीक है, पहली कैटेगरी कौन सी होगी हमारी? प्राइमरी लेवल की होगी। इसमें क्या होगा, जो एट्थ पास होंगे वो अप्लाई कर सकते हैं। For secondary level from class ninth to class twelfth, ठीक है, कक्षा नौ से लेकर के कक्षा बारह तक के जो लोग हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। ये कौन सा होगा? Secondary level. And for college level ये आफ्टर ट्वेल्थ, जो कक्षा बारह पास आउट हो चुके हैं वो कॉलेज लेवल से डाल सकते हैं। And for the general public, ठीक है, और ये सभी व्यक्ति जो कि इस परीक्षा में भाग लेना चाहते हैं तो वो जनरल पब्लिक के अंतर्गत भी अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। देखिए कह रहा there is no registration fee for this exam, आपको इस एग्ज़ाम के लिए कोई रजिस्ट्रेशन फ़ी नहीं देना है, कोई भी चार्ज नहीं देना है, ठीक है। निःशुल्क में आप फॉर्म को अप्लाई कीजिए। और the lecturer and reference book uploaded recommended on the website for R K A, rashtriya kamdenu ayog के साइट पर सभी बुक्स और सिलेबस आपके अपलोड कर दिए गए, वहाँ से आप सिलेबस देख सकते हैं। Can help the examinee to prepare for the exam, ठीक है, जो आपको एग्जाम की तैयारी करने में क्या करेंगे, हेल्प करेंगे। However they can use other material also to prepare for the exam, और उसके अलावा भी आप और भी मटेरियल उपयोग कर सकते हैं अपनी परीक्षा की तैयारी करने के लिए। तो बेसिकली ये कामधेनु गाय विज्ञान एग्जाम जो होगा आपका, ठीक है, किसके रिलेटेड होगा? गाय से रिलेटेड होगा, गाय के ऊपर रिलेटेड होगा। और <clears throat> देखिए कितना क्या क्वेश्चन है इसमें, कह रहा है names of successfully meritorious candidate at the state and national will be announced on twenty six February two thousand twenty one on the website of rashtriya kamdenu ayog. जो व्यक्ति इसमें सफल होंगे उनको 26 फरवरी का उनका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है, कहाँ पे? राष्ट्रीय कामधेनु आयोग पे आकर के वो अपना रिजल्ट चेक कर सकेंगे। The successfully and meritorious will be given cash prize certificate in a care money, ठीक है, जो व्यक्ति इसमें पास हो जाएंगे उनको क्या दिया जाएगा, एक कैश प्राइज दिया जाएगा और एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा, ठीक। Type of examination multi choice question, यहाँ पे बहुविकल्पीय टाइप के क्वेश्चन होंगे, ठीक है। समय लगेगा एक घंटे का, टोटल क्वेश्चन पचहत्तर होंगे आपके, ठीक। There will be no negative marking, यहाँ पर कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं की जाएगी। और the Kamdhenu gau vigyan exam will be regional language as below, इसमें आप इन भाषाओं में एग्जाम को दे सकते हैं, जिसमें से देखिए क्या है, एक इंग्लिश हमारी है, हिंदी, गुजराती, संस्कृत, पंजाबी, मराठी, ठीक, और मलयालम है आपकी, ठीक है, और तमिल है, मराठी है, तेलुगु है, उड़िया है। इतने भाषाओं में आप एग्जाम दे सकते हैं। देखिए कैटेगरी कैटेगरी ऑफ अटेंडेंस, ठीक है, किस किस कैटेगरी से, तो प्राइमरी लेवल जैसा कि मैंने बताया eight pass, nine to twelfth, secondary level, college level जो कि बारह पास होंगे, ठीक है। सिटीजन ऑफ इंडिया, देखिए सिटीजन ऑफ इंडिया ये क्या होंगे, जो हमारे बारह कोई भी, ठीक है, कोई भी भारत का नागरिक इसमें भाग ले सकता है। इंटरनेशनल एनआरआई सिटीजन्स और बाहर के भी जो विदेशी हैं वो भी इस एग्जाम में भाग ले सकते हैं, ठीक है। आगे क्या है, टाइम।
टाइम स्लॉट्स फॉर एग्ज़ाम, किस किस टाइम एग्ज़ाम होगा। प्राइमरी लेवल का एग्ज़ाम होगा नौ से दस बजे तक, ग्यारह ए एम टू बारह ए एम सेकेंडरी लेवल का, एक ए एम से दो पी एम तक कॉलेज लेवल का, और जो सिटीजन ऑफ इंडिया होंगे उनका एग्ज़ाम तीन से चार बजे के बीच होगा, और इंटरनेशनल या एन आर आई सिटीजन जो होंगे पाँच बजे से उनका छः बजे तक होगा। ठीक, तो देखिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है कितनी तारीख से, पाँच जनवरी दो हज़ार इक्कीस से, और रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट है अट्ठारह फरवरी दो हज़ार इक्कीस। ठीक है, और उससे पहले आपका मॉक एग्ज़ाम टेस्ट होगा। ठीक है, मॉक एग्ज़ाम टेस्ट होगा कितने तारीख को, इक्कीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को, और उसके बाद फाइनली आपका पच्चीस फरवरी को, ठीक है, क्या होगा आपका एग्ज़ाम होगा। तो आप इसमें रजिस्ट्रेशन करके, ठीक है, और राष्ट्रीय kamdenu ayog ने ये भी घोषणा की है कि जो व्यक्ति इसमें सफल होते हैं उनको एक sarkari Naukri को भी, ठीक है, sarkari Naukri भी मिल सकती है। अभी कोई ये फाइनल नहीं है कि sarkari Naukri मिलेगी कि नहीं, लेकिन हाँ अगर आप इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करते हैं, ठीक है, और उसमें आप फाइनली सेलेक्टेड होते हैं तो आपको कैश प्राइज़ ज़रूर मिलेगी। ठीक, चलिए देखते हैं कैसे हम इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसा कि आपने देखा, पहले गूगल बार में जाएंगे, वहाँ पर टाइप करेंगे राष्ट्रीय kamdenu ayog. ठीक, जैसे ही आप राष्ट्रीय kamdenu ayog टाइप करते हैं तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुल जाएगा, जो कि राष्ट्रीय kamdenu ayog का होम पेज होगा। ठीक, जैसे ही आप होम पेज पे आते हैं इस तरह से ये जो खुला है आपके सामने राष्ट्रीय kamdenu ayog का होम पेज है। ठीक, जैसे ही आप आते हैं इसके ऊपर देखिए टाइटल बार में यहाँ पे लिखा मिलेगा एग्जाम। आप एग्जाम पे क्लिक कीजिए और नीचे आ जाइए। ठीक है, नीचे आने पर आपको यहाँ लिखा मिलेगा रजिस्ट्रेशन। देखिए यहाँ लिखा मिलेगा आपको रजिस्ट्रेशन। ठीक है, रजिस्ट्रेशन पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करिए। जैसे ही रजिस्ट्रेशन पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है, आपके सामने नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा। देखिए इस तरह से आपके सामने नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ठीक है, आप नीचे आ जाइए, इसके बारे में यहाँ पे डिटेल से दी गई हैं जानकारियाँ, आप पढ़ सकते हैं। ठीक, जानकारियाँ पढ़ने के बाद आप आ जाइए नीचे। नीचे आने के बाद यहाँ पे चेक बॉक्स क्लिक करके आप I agree पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने क्या होगा, एक नया इंटरफेस खुल जाएगा और आपका फॉर्म ओपन हो जाएगा। देखिए यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ठीक, तो ये रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं यहाँ से। देखिए सबसे पहले दिया गया फर्स्ट नेम, आप यहाँ पे क्या टाइप करेंगे, अपना नाम टाइप करेंगे। ठीक है, फिर टाइप करेंगे मिडिल नेम और उसके बाद क्या है लास्ट नेम। उसके बाद यहाँ पे लिखा गया ईमेल आईडी। ठीक है, यहाँ पे आप अपनी ईमेल आईडी भर सकते हैं, मोबाइल नंबर भरेंगे, अपना देश सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि आप इंडिया से हैं तो यहाँ पे आप इंडिया सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, आप किस राज्य से हैं वो सेलेक्ट करेंगे। देखिए जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे सभी स्टेट के नाम आ जाएंगे, जो जिस स्टेट से हों आप वो सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, उसके बाद जिस डिस्ट्रिक्ट से हो आप यहाँ पे उसको टाइप करेंगे, जैसे कि जिस जिस डिस्ट्रिक्ट से आप अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखेंगे। ठीक है, विलेज का नाम, और उसके बाद फुल एड्रेस यहाँ भरने के बाद आप यहाँ आएंगे तो एग्ज़ाम लैंग्वेज सेलेक्ट करना है आपको। देखिए ये यहाँ पे आप बंगाली, इंग्लिश, गुजराती, हिंदी, कन्नड़ा, मलयालम, मराठी, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, तमिल और तेलुगु, इन सब भाषाओं में से कोई एक भाषा चुन सकते हैं। जैसे कि देखिए मैं चूज करता हूँ हिंदी, ठीक है, एग्ज़ाम लैंग्वेज ये हिंदी चूज करता हूँ। उसके बाद सेलेक्ट एग्ज़ाम कैटेगरी, आप किस कैटेगरी में एग्ज़ाम देना चाहते हैं। अगर आप एट्थ पास हैं तो प्राइमरी लेवल, बारह पास, नौ से बारह के बीच में है तो आप सेकेंडरी लेवल से दे सकते हैं, और बारह आफ्टर ट्वेल्व मतलब ट्वेल्व पास आउट हो चुके हैं तो कॉलेज लेवल, या तो आप सिटीजन ऑफ इंडिया में दे सकते हैं मतलब भारत का कोई भी नागरिक, ठीक, या तो आप एनआरआई के अंतर्गत दे सकते हैं मतलब इंटरनेशनल सिटीजन, ठीक है, कोई विदेशी व्यक्ति इसके अंतर्गत हमारा एग्जाम दे सकता है। तो मैं आप कॉलेज लेवल सेलेक्ट करता हूँ यहाँ पे। उसके बाद आपने जिस कॉलेज से पढ़ाई की उस कॉलेज का यहाँ पे नाम टाइप कर दीजिए, ठीक। और उसके बाद इसको आप छोड़ सकते हैं, यहाँ पे जो दिया गया एग्ज़ाम कोऑर्डिनेटर नेम, ठीक है, एग्ज़ाम कोऑर्डिनेटर आप छोड़ सकते हैं क्योंकि ये ऑप्शनल है, ठीक। उसके बाद आप यहाँ दिया गया कैप्चा फिलअप करेंगे और ओके करेंगे। जैसे ही आप इसको ओके करेंगे आपके सामने रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आपको दिखाई पड़ेगा। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे रजिस्टर नाउ पे, ठीक है, तो आपके सामने रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आ जाएगा, उसको आप नोट करके रख लेंगे। फिर 25 तारीख को आप अपना एग्ज़ाम वहाँ यहाँ से आके लॉगिन करके फिर से दे सकते हैं। धन्यवाद। आशा करता हूँ बातें समझ में आई होंगी, ठीक है। अगर आपको कोई बात नहीं समझ में आई है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक। और आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें। धन्यवाद।